जो 25 दिसंबर में भीमग्यान चर्चा मिसन की यूर से बोध महुतसव का जो आयोजन किया जाता है उस आयोजन में हमारे बोधों की संख्याक लगबग एक लाक लोगों से जादा होने वाली है तो मैं मेडिया के माध्यम से यह अपील करूँगा कि वो परचार परशार के माध्यम से हमारे जो इत प्रोग्राम में आने वाले हमारे मुक्यतिती और वक्तागन हमारे बनते करणासील जी उनके साथ साथ हमारे दूसरे वक्ता के रूप में डॉक्तर राजरतन अमेडगर जी हमारे तीसरे वक्ता के रूप में इस प्रोग्राम में आने वाले डॉक्तर कोसल पवार जी और इस प्रोग्राम में जो हमारे भीम ग्यान चर्चा मिसन से ही जुड़ी हुई वक्ता सकुन बोच जी तो ये जो प्रोग्राम है हम बोधों का एक ऐसा पारंप्रिक प्रोग्राम है पांचवा प्रोग्राम जो पांचवा ये बोध मोधसव है इस महत्सव में हम ज्यादा सा ज्यादा लोगो को लाने के लिए अपील करते हैं मैं नरेश गोतम भीम ग्यान चर्चा संग में आयोजन कमेटी में अध्यक्त के रूप में कारे कर रहा हूं और सभी से निवेदन करूँगा कि ज्यादा ज्यादा लोग इस प्रोग्राम में पहुचे हैं मेरा नाम है स्पी आनन भीम ग्यान चर्चा मिसन गौतम बुद्धिनगर के तत्वावदान में होरेश बहुत महुत सब जो के 25 दिसंबर 2019 को ग्रेटे नोडा के अलफा टू सेक्टर में सिटी पार्क के सामने मनाय जा रहा है इसमें हमारे समाज के जो बहुत धमक प्रचारक हैं जो मजबूती से अपने धमकों प्रचारित और प्रसारित कर रहे हैं उन लोगों में और बक्ताओं के साथ साथ हम जो सांस्क्रति कारिक्रम हैं और जो गाउं गाउं सिटी से कस्वों से जहां छोटी-छोटी आबादी है वहां से लोग अपने-पने मिसंस को पहचान रहे हैं वो धीरे-दीरे करके इस बुधिस्दम जुड़ ज़न रहे हैं और अपने जो बक्ता हैं जो हमारे समाज में प्रमुख रूप से काम कर रहे हैं उनको सुनने के लिए अपने इस सांस्क्रति बिरासत को देखने के लिए हमारे बीच में आ रहे हैं वो लोग मजबूती से अपने पक्ष को रखते हुए मजबूती से हमारे साथ जुड़ रहे हैं और हम लोग जैसे मुख्य बकता है हमार बंदे करुड़ाशील राहुल जी जो धंब भूमी से संबंध रखते हैं धंब भूमी के संस्थापक हैं दूसरे बगता हैं हमारे डक्टर राज रतन अम्मेटकर साहब जो बावा साहब के पोते हैं और बुद्देश सोसाइटी आफ इंडिया के संस्थापक हैं वो बावा पक्ता के रूप में डॉक्टर कौसल पवार हैं जो कि एक ऐसे समुधाय से आती हैं जो समुधाय सदियों से पिछड़ा रहा जिसे सफाई के अलाबाद दूसरा काम नहीं देखा गया न दिया गया ना उन्हें समानता मानपता का दाइरा दिया गया उस समास से निकल करके एक दिल्ली विश्वविद्याले में संस्क्रत की प्रोफेसर नियक्ति हुई है और काफी दिनों से दिल्ली विश्वविद्याले में अपनी सेवाईं दे रही है बुद्धिज्म का देश में क्या विदेशों में भी काफी परचार परसार कर रही है वो आज किसी परचाय का म यह और अपने हैं और अपने लोगों को भीमग्यान चर्चा मिसन के माध्यम से गाउं veto कशबे कशबे गलीगली जा करकर के जाग्रू क कर रही है हम आप लोगों से इस चाह्सिंच को सब्सक्रापि सब्सक्राइब कि इस आपके अपने बुद्धिश्ट प्रोग्राम में जरूर आएं भारी तादात में आएं आप अपने रिष्टेदारों सम्मंदियों और दोस्तों के ले कर परिबार के साथ आएं सभी को जैवीम नमो बुद्धा है जी नमो बुद्धा जेवीम मैं सुरेजबाल राक्षिस एड़ोकेट पंचम बर्दम उत्सव का जो उत्सव ग्रेट नोड़ाम होना है यह तो एक कारीकरम ना फ्रंक्शन है लेकिन यह एक एतिहासिक परव उत्सव है राष्टी है जिन जीवन में और भारत के एतिहासिक सा झाष्ट परव और और थैरें चैने का संदेश देने वारा उसव बाहतों की अ मिट विरासत है आप इसकारी ग्रम में आईए और बातओकी अमिट विरासत से रूबर्य começo में आते हैं किस तरीके से बहुत धम के मानने वाले लोग, बहुत धम के लोग किस तरीके से अपनी परम परिक विस भूसाओं में आते हैं, अपने उत्सबों को मनाते हैं, और किस तरीके से वो समाज को एक ही करार का संदिश देते हैं। तो मैं आपको इस उस सब के बारे में बता रहा हूँ, जो ग्रेट नोडा में कारी करम हो रहा है, उसके अलावा भी अगर मैं बात करूं, तो देश भर में, जहां भी बुदिश्ट लोग रहते हैं, वो इस दिन को जसे हिंदू दीवाली मनाते हैं, क्रिस्चिन अपना क्रिस मिजडे मनाते हैं, मुसलिम हीद मनाते हैं, तो वैसे ही बुदिश्ट लोग बहुत महतसब मनाते हैं, ये बहुत महतसब घरों में रंगाई पुताही से ले करके, घरों की साजसलजा तक महिलाय करती हैं, बच्चों को ने कपड़े दिलवाए जाते हैं, और सक्षम लोग गरीवों की मदद भी करते हैं गरीवों को भी इस दिन दन देने की परंपरा बहुत नखी थुं में रही है Подो बुधिस्त लोग इस कारी करम में बहरी सिंक्या में da Second game to Great you can't roll की कुछ सुन कि रही आ है कुछ भीशे आईजित होने वाले कारी करम का एक छोट ऐसा स्टीकर है इसमें आप देखोगे कि दिल्ली में रहने वाले और बॉध गाय की में अपना सरवच इस्थान आसिल करने वाले तरन्न बॉध और हमंत बॉध की जोड़ी अपने सुरों का यहां कमाल और जादू बखेरेगी साथी मन्ञीत महरा जी आरहे हैं जो किसी परीचे के में मतार की मंजीत मैरा तो मचीत महरा जी इस कारी करम में होंगे और वो अपने गायकी से आप सब का मन में मूह ऴूंगे इनके साथ साथ बुलेंसेर की धरा से चल करके दो ग्रेट गायक, महाल गायक जिनमें ससी भूशन है और विजय शैनी ये दोनों साथी बुलेंसेर की भूमी से जिनोंने भारत में पेचाण बनाई है वो इस कारी करम को रंगत प्रिदान कर रहे होंगे इनके साथ साथ दिल्ली का रहने वाला एक बाल गायक, बाल कलाकार, बाल आर्टिस्ट प्रियांसु गोतम भी इस कारी करम में होगा उसके साथ साथ एक छोटी बच्ची है वो भी गायकी में अपना हुनर रखती है जिसका नानत तिरिसला गोतम इस पोस्टर पर छोटी सी पुर्चे निकल करके आई हैं तो इनके अलावा ये तो हमारे परमुख गायक हैं जो इसमें अपना इस्थान रखते हैं इनके सासत मैं आप लोगों को बता दूँ कि महराश्च से चल करके एक टीम आ रही है जो युवा लड़की और लड़कों की टीम है जो नक्टे में इसके अलावा आपको हर्याणवी राजिस्तानी पंजाबी आपको कल्चर देखने को मिलेगी यह बहुत हो की वह लोकल कल्चर है जिसके दर्सनियां आपको होंगे नगारे बज़ने होंगे तुर्रियां बज़नी होंगी और गेट पर ही कालवेलिया जैसे डांसर्स मौज करके जिसमें बाबासाहिब दारा लिखा गया बहुत दोगा प्रमुक धंगरन दबुदायल इस धम्मा का एक सो होगा जिसमें रत पर सवार होकर कि यह धम लाया जागा दूसरा भारत का सम्विधान जिसके साथ समराट असोग बावसाड़े टंबेर कर और भगवाल गौतम बुद्ध के चित्र होंगे तो इस तरीके का यह कालिक्रम होगा सभी को जैवीम नावबुद्धाय साथियों जैसी के अभी बहुत पंचब बहुत महुत समकी रूप रिखा के बारे में जानकारी दी गई हम इसके बारे में गाउं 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 जाकर के लोगों को बता रहे हैं और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 26 जन्वरी 1950 को जब ब इधान के लागू होने से हमको वो सब अधिकार मिल गए थे जिन अधिकारों से हमको वंचित रखा गया था उन सब अधिकारों को मिलने के बाद मैं हम लोगों की सिक्षा के द्वार खुले बिजनिस के द्वार खुले नौकरियों के द्वार खुले तो हम तरकी करके आगे बढ़े और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते रहें तो जो हमारी एक धार्मिक पहचान और जो हमारे धार्मिक उत्साव मोहत्सावों की पहचान थी जो कहीं समय के आवगोस में लुप्त हो चुकी थी उसको बाबा साहब डॉक्टर भीम राव अंपेडगर जी ने 14 अक्टोबर लोगों को बता रहे हैं तो जैसे भी हम सबस्क्राइब में लेकिन उत्सावों को लेगर के जो और उससाए का माहल है कि wnaw जाने से विए उनको यहीं अपील करते हैं कि यह हमारे बहुत महुंसा में हमारी संस्क्रति हैं हमारी सब्सक्राइब करता हूं कि हमारे संदेश को लोगों सबस्क्राइब करें। यो भी जानकारी सब्सक्राइब या जो भी हमारे गाहों से आने वाले लोग या जो भी भाई बंदू जो भी आएंगे उनको परीचोक से हमारे पंसील के घंडे और सब उनके मार दरसन के लिए लगे हर 50 मीटर पर उनको पंसील के घंडा दिखाई देगा अगर आप घंडे को देखकर के चलते रहेंगे जो कि आसपास के गोल चकर है उनको देखते हुए आप पहुंच जाएंगे और दिनात रहेगी इसका प्रोग्राम है हमारे पचीज दिसंबर 2011 को सुबह से यहां सुबह आट बैसा लेकर के और स्याम को समझें कि साथ आट बैस तक है हमारे प्रोग्राम है सभी के लिए खाने क कि जाती है और आप सब लोग उसमें हमारी तरफ से आवंत्रित हैं कि आप सब उसमें आए और प्रोग्राम की रिगोर्डिंग करके पबलिक इसने संपक सुथ भी आप बता देंगे दो लोग आप से परीचित कॉंटेक्ट पे कर पाएंगे इस कारी करम का जो टाइमिंग कि अभी आदे ने हमारी सन्यक्षक मोदे के पी सिंगी ने बताया है आपको फिर भी मैं आपको इस पर कुछ कॉंटेक्ट नंबर पड़े हुए है मैं बोल करके बता रहा हूं दूसरा नंबर कारी करम के जन्रल सेक्रेटरी का है 750-367-5069 तो दो नंबर मैंने बोल दी है बागी त्री नंबर हो रहे है वह इसमें आरे वीडियो मा आरे वह आप देख सकते हैं तो कारी करम सुबह से ही स्टार्ट होगा 25 दिसंबर का दिन होगा साम तक कारी करम चलेगा जो व्यक्ति उतना जंदी आएगा वह उसका आनल देता है